Hi everyone, welcome back to my channel. मेरे चैनल का नाम है Beautymania with Ritu. अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और मेरा नाम है रितु, तो जैसा कि आपको टाइटल पढ़ के पता चल गया होगा, तो आज का वीडियो होने वाला है मेरी जो स्किन केयर रूटीन है। बहुत सारी स्किन केयर मतलब बहुत ज़्यादा मैं यूज़ नहीं करती हूँ, तो आज ये वीडियो मैंने इसी पे बनाया है। बहुत से लोग कह रहे थे कि आपकी स्किन बहुत शाइन करती है और नेचुरली काफ़ी क्लीन है, और काफ़ी लोग कह रहे थे, तो मैंने सोचा इसके ऊपर एक वीडियो बनाई जाए, मैं क्या यूज़ करती हूँ एक्चुअल में, तो इसी पे मैं आज की मैंने आज की वीडियो बनाई है। और पिछले कई सालों से, जैसा कि लिखा है टाइटल पे, मैं कई सालों से कोई भी face wash यूज़ नहीं कर रही हूँ। मैंने face wash यूज़ करना बंद कर दिया था। I mean school से ट्वेल्थ क्लास में मैंने ये face wash यूज़ करना बंद कर दिया था क्योंकि मेरी स्किन थोड़ी सी ड्राई थी, इसी वजह से मैंने इसको बंद करा क्योंकि उससे मेरा फेस और ज़्यादा ड्राई हो रहा था। मैं हर तरीके के face wash यूज़ कर चुकी थी लेकिन मेरी स्किन फिर भी ड्राई हो रही थी। उससे धीरे धीरे मेरे जो यहाँ पे लाइनिंग आती है इतनी जल्दी एज में आनी शुरू हो रही थी, तो मुझे लगा कि मुझे face wash बंद कर देना चाहिए। फिर मैंने एक दूसरी चीज़ यूज़ करनी <laughs> शुरू करी और अब तक मैं वही यूज़ करती आ रही हूँ। उसमें कुछ एक और दो तीन चीज़ें मैंने ऐड करी है। और आज मैंने कोई भी मेकअप नहीं किया है, सिर्फ लिपस्टिक अप्लाई की है, आईलाइनर और थोड़ी सी मैंने आईब्रो सेट की है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, मैंने कोई भी, आप देख सकते हो, कोई भी मेकअप मैंने यूज़ नहीं किया है। मैं सिंपल एक जो सीरम मैं यूज़ करती हूँ वही लगा के बैठी हूँ, कुछ भी नहीं है मेरे फेस पे। तो मेरा फेस ऐसे ही है विदाउट मेकअप। तो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि मैं एक्चुअल में यूज़ क्या करती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को।
तो शुरुआत करते हैं face wash से। इसके लिए मैं सबसे पहले यूज़ कर रही हूँ बेसन। बेसन हर जगह आपको मिल जाएगा। इसके बाद ये ब्ला ब्ला का पाउडर है और ये है मुल्तानी मिट्टी। जो ब्ला ब्ला का सबसे पहले मैं मुल्तानी मिट्टी ऐड कर रही हूँ, दो चम्मच लिया है, तो इतना मिक्सचर मतलब बीस पच्चीस दिन आराम से चल जाता है। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ये ब्ला ब्ला का है brightening, skin brightening face pack ही है, लेकिन मैंने मैं इसे एज अ facewash भी यूज़ कर रही हूँ, तो मैंने इसको भी ऐड किया है। तो इन तीन चीज़ों को हमको मिक्स कर लेना है इस तरीके से। ये जो मिक्सचर है, इतना मिक्सचर आपको बीस पंद्रह दिन आराम से चल जाता है। अब हम इसको अच्छे से जो हमारा खाली कंटेनर है उसमें हम इसको डाल लेंगे इस तरीके से।
इसके बाद हम कैप लगा के और अच्छे से इस तरीके से शेक कर लेंगे ताकि एक एक जो भी पार्टिकल है वो आपस में मिक्सचर अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये हमारा face wash. अब सीरम के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ सबसे पहले हम एक चम्मच लेंगे, गुलाब जल हो गया, ग्लिसरीन हो गया, सीरम हो गया, कोई भी फेशियल सीरम, फेशियल और एलोवेरा जेल, नारियल का तेल और विटामिन ई के कैप्सूल और ये है खाली कंटेनर। तो सबसे पहले हम एलोवेरा जेल लेंगे। तो मैं यहाँ पे दो स्पून ले रही हूँ। इतना जो मिक्सचर मैं बना रही हूँ वो पंद्रह बीस दिन आराम से चलता है। अब मैं यहाँ पे ग्लिसरीन ले रही हूँ। ग्लिसरीन आप अपने हिसाब से ले सकते हो, अगर ऑयली है तो कम कर दीजिए क्वांटिटी, ज़्यादा ड्राई है तो आप ज़्यादा ले लीजिए। अब हम गुलाब जल ऐड कर लेंगे दो चम्मच। इसके अंदर मैं सीरम यूज़ कर रही हूँ, फेशियल जो सीरम होता है। तो मतलब दो बार मैंने इसको लिया है, एक्चुअली वो ढंग से आ नहीं रहा था। अब इसमें मैं एक स्पून नारियल का तेल ले रही हूँ। ये हमारे दाग धब्बे वगैरह जो होते हैं उन सबको हाइड करने में काफ़ी हेल्पफुल होता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे विटामिन ई के कैप्सूल। तो मैं यहाँ पे दो ले रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा ड्राई है तो तीन भी ले सकते हो, ऑयली है तो एक कैप्सूल काफ़ी है, ऑयली स्किन है अगर आपकी। तो इन दोनों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इन सब चीज़ों से मिलकर ये सीरम बनता है। इसे अच्छे से ब्लेंड करना है एक एक चीज़। तो जब ये ब्लेंड हो जाएगा तो एक एक थिक मिक्सचर तैयार हो जाएगा। इस तरीके से सारी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी। आप चाहो तो कोकोनट ऑयल को मेल्ट करके यूज़ कर सकते हो, मैंने डायरेक्ट ही यूज़ किया है। अब एक खाली कंटेनर में हम इसको भर लेंगे। आपको इसे फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। तो बीस पच्चीस दिन आप आराम से यूज़ कर सकते हो।
और मैं इसके लिए यूज़ कर रही हूँ एक कटोरी कोई भी। तो पूरे फेस के लिए हाफ़ स्पून काफ़ी होती है, तो मैं इतना सा ही ले रही हूँ। इसको हम इसी में इस तरीके से डाल लेंगे। इतना इतना काफ़ी है फेस के लिए। आप चाहो तो इसे जैसे हमने थोड़ी देर लगा लिया, दो तीन मिनट के लिए आप इसको छोड़ दो, बहुत अच्छा इफेक्ट। बाद मैंने इसमें पानी मिक्स किया है। पानी आपको इतना मिक्स करना है कि बहुत ज़्यादा वाटरी वाला ना हो, जो इसका मिक्सचर होता है बहुत ज़्यादा भी थिक ना हो। तो इस तरीके से आपको पानी, सिर्फ पानी आपको मिलाना है और कुछ नहीं मिलाना है। आप चाहो तो अगर वीक में एक दो बार कच्चा दूध भी मिला सकते हो, उससे भी आपका स्किन काफ़ी ब्राइट हो जाएगा और आपका जो कलर है वो काफ़ी अच्छे से ग्लो भी करेगा और लाइटर हो जाता है उससे स्किन। तो इस तरीके से आपको इस तरीके का मिक्सचर बना लेना है।
तो जो हमने face wash बनाया था उसको हम अपने फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लेंगे वाटर मिक्स करके। आप चाहो तो दो तीन मिनट के लिए छोड़ सकते हो। उसके बाद हम सर्कुलर मोशन में हम अपने फेस को साफ़ कर लेंगे इस तरीके से। आप एक से दो मिनट तक मसाज करो तो बहुत अच्छा इफेक्ट आता है इसका। और दो टाइम आप इसे यूज़ करो, मॉर्निंग और इवनिंग में।
तो मैं फेस धो के आ चुकी हूँ। अब हम इसको अच्छे से ड्राई कर लेंगे।
तो आप देख सकते हो ये बहुत अच्छे से क्लीन करता है। ड्राई स्किन है तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। ये इतना अच्छी चीज़ है कि आपकी स्किन को अंदर तक डीप क्लीन कर देगा। आप कभी भी face wash पसंद ही नहीं करोगे इसको यूज़ करने के बाद। मैं बिल्कुल यूज़ नहीं कर पाती हूँ, मुझे मज़ा ही नहीं आता वो face wash यूज़ करके। इसके बाद मैं ये सीरम यूज़ करती हूँ, ये मैं डेली करती हूँ। अब इसको हम इस तरीके से अप्लाई कर लेंगे अपने फेस पे। इससे बहुत अच्छी शाइन भी रहती है स्किन पे। आपने देखा इस तरीके से इस सीरम को लगा के शाइन आती है। तो मैं डेली यही रूटीन करती हूँ। I hope आपको ये चीज़ अच्छी लगी होगी जो मैं रूटीन यूज़ करती हूँ। आप इसे एक बार ट्राई करके देख सकते हो। ड्राई स्किन के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि मेरी खुद की भी ड्राई स्किन है, तो उन लोगों के लिए ये बेस्ट प्रोसेस है। बजाय market के face wash लेने से अच्छा आप इस तरीके से अपने फेस को साफ़ करें। और मैं market से कोई भी moisturizer नहीं यूज़ करती, कोई भी market का moisturizer यूज़ नहीं करती हूँ, क्योंकि वो कोई भी नहीं टिकता है पूरे दिन, इसलिए मैं ऐसे ही सीरम बना के रखती हूँ। I hope आपको आज की वीडियो काफ़ी अच्छी लगे। अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें मेरे चैनल को। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।